Myself, Dr. Shriti Choudhary, Reader and Head, Department of Psychology, RLSY College, Ranchi. इस व्याख्यान में मैं आज आपको संरचनावाद एवं प्रकार्यवाद मनोविज्ञान के दो संप्रदायों का एक तुलनात्मक विवरण प्रस्तुत करने की चेष्टा करूंगी। इस तुलनात्मक विवरण से आप मनोविज्ञान के इन दोनों संप्रदायों के बीच अंतर से तो परिचित होंगे ही, यह अंतर इन दोनों संप्रदायों के स्वरूप को भी अधिक स्पष्ट करने में सहायक होगा। तो आइए सर्वप्रथम देखें संरचनावाद और प्रकार्यवाद में समानताएं क्या हैं। जो समानता समानताएं स्पष्ट रूप से दिख पड़ती हैं वे हैं, पहला, संरचनावाद तथा प्रकार्यवाद दोनों ही मनोविज्ञान के ही दो संप्रदाय हैं। दूसरा, दोनों का लक्ष्य मनोविज्ञान की परिभाषा, विषय वस्तु तथा विधि निर्धारित करना है। तीसरा, दोनों ही मनोविज्ञान के आरंभिक संप्रदाय हैं, यद्यपि प्रकार्यवाद का आरंभ संरचनावाद के विरोध में हुआ। चौथा, दोनों ही संप्रदायों का जन्म अमेरिका में हुआ, यद्यपि संरचनावाद की मौलिक जन्मभूमि जर्मनी थी, जहां से वुंट के शिष्य टिचनर ने इसे अमेरिका में संरचनावाद का नाम दिया। इन समानताओं के बावजूद संरचनावाद एवं प्रकार्यवाद में कुछ मूलभूत अंतर हैं। जैसे सबसे पहला अंतर यह है कि संरचनावाद के फाउंडर वुंट थे, जिन्हें मनोविज्ञान का पिता भी कहा जाता है और जिनकी विचारधारा को टिचनर ने अमेरिका के कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में संरचनावाद के नाम से प्रचारित प्रसारित किया। प्रकार्यवाद के फाउंडर या संस्थापक जॉन डीवी हैं और इसके डेवलपर विकसित करने वाले में जेम्स रोनाल्ड एंजल का नाम आता है और संरक्षण प्रदान करने वाले हार्वे कार का नाम आता है।
दूसरा अंतर यह है कि संरचनावाद एवं प्रकार्यवाद मनोविज्ञान की परिभाषाओं को लेकर भिन्न विचार रखते हैं। संरचनावाद के अनुसार मनोविज्ञान चेतन अनुभूति का विज्ञान है, जबकि प्रकार्यवाद के अनुसार मनोविज्ञान मानसिक प्रक्रियाओं के कार्यों का अध्ययन करता है। संरचनावाद और प्रकार्यवाद में तीसरा अंतर मनोविज्ञान की विषय वस्तु के अध्ययन के दृष्टिकोण को लेकर है। संरचनावाद का दृष्टिकोण विश्लेषणात्मक है। यह चेतन अनुभूति का अध्ययन उसके तत्वों को खोजने के लिए करता है। इसके विपरीत प्रकार्यवाद के अनुसार यदि मानसिक प्रक्रियाओं को इसके तत्वों में विश्लेषित कर दिया जाए तो इसका मौलिक स्वरूप ही नष्ट हो जाता है। अतः प्रकारवादियों ने मानसिक प्रक्रियाओं को समग्रता या संपूर्णता में एज ए होल अध्ययन करने की वकालत की। चौथा अंतर यह है कि संरचनावादियों ने चेतन अनुभूति को उसी रूप में अध्ययन करने पर बल दिया जिस रूप में वे घटित होते हैं, परंतु प्रकार्यवादियों ने उसके कार्यों, लक्ष्यों एवं उपयोगिताओं पर बल दिया। कहा जा सकता है कि संरचनावाद ने सैद्धांतिक अध्ययन पर बल दिया, जबकि प्रकार्यवाद ने अनुप्रयुक्तता या व्यवहारिक उपागम को अपनाया। संरचनावाद और प्रकार्यवाद के बीच पांचवा अंतर मनोविज्ञान के अध्ययन की विधि को लेकर पाया जाता है। संरचनावादियों के अनुसार मनोविज्ञान की एकमात्र विधि अंतर्निरीक्षण है, जबकि प्रकार्यवादियों ने अंतर्निरीक्षण के अलावा प्रयोग तथा बाह्य निरीक्षण को भी मनोविज्ञान की विधि माना। मनोविज्ञान के क्षेत्र को लेकर संरचनावाद और प्रकार्यवाद में अंतर है, जिसे हम छठा अंतर मान सकते हैं। संरचनावादियों ने मनोविज्ञान के क्षेत्र को बहुत सीमित करते हुए बताया कि मनोविज्ञान केवल प्रौढ़ व्यक्तियों के चेतन अनुभूतियों का अध्ययन करने वाला विज्ञान है, किंतु प्रकार्यवादियों ने बताया कि मनोविज्ञान में न केवल प्रौढ़ व्यक्तियों बल्कि पशुओं, बच्चों तथा अन्य वैसी समस्याओं का भी अध्ययन होना चाहिए जो मानव के, के समायोजन संबंधी व्यवहारों से संबंधित हैं।
सातवां अंतर मनोविज्ञान के पूर्ववर्ती समस्याओं में मन शरीर समस्या पर दोनों के विचारों को लेकर है। मन शरीर समस्या मनोविज्ञान का एक महत्वपूर्ण मुद्दा था। माइंड बॉडी रिलेशनशिप को लेकर संरचनावाद और प्रकार्यवाद में अंतर था। संरचनावादियों ने मन शरीर समस्या पर द्वैतवाद या डुअलिज्म को अपनाया। उनके अनुसार मन और शरीर एक दूसरे से स्वतंत्र हैं और दोनों दो समानांतर झरनों की तरह चलते हैं। दोनों के बीच कोई अंतःक्रिया नहीं होती। इसके विपरीत प्रकार्यवादियों का मानना था कि मन और शरीर आपस में संबंधित हैं। ये दोनों आपस में अंतःक्रिया करते हैं। डीवी, एंजल और कार तीनों का मानना था कि प्रत्येक मानसिक प्रक्रिया मनोशारीरिक होती है। आठवां अंतर संरचनावाद और प्रकार्यवाद में दोनों के आउटलुक को लेके है, दोनों के दृष्टिकोणों को लेकर है। संरचनावाद का दृष्टिकोण संकुचित या डॉगमेटिक था। उनके अनुसार केवल चेतन अनुभूति ही मनोविज्ञान का अध्ययन विषय है, जिसे मात्र अंतर्निरीक्षण के द्वारा अध्ययन किया जा सकता है। इसके विपरीत प्रकार्यवाद का दृष्टिकोण उदार और व्यापक था। उन्होंने चेतन अनुभूति के अलावा दूसरे मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं को भी मनोविज्ञान का अध्ययन विषय माना। संरचनावाद का संबंध मानसिक प्रक्रियाओं अर्थात चेतन अनुभूति के केवल क्या से है, अर्थात यहाँ केवल यह जानने की चेष्टा की जाती है कि चेतन अनुभूति के अंदर कौन-कौन से तत्व होते हैं। केमिस्ट्री को या रसायन विज्ञान को संरचनावादियों ने अपना मॉडल विज्ञान माना था, जबकि प्रकार्यवाद का संबंध मानसिक प्रक्रियाओं के क्यों और कैसे से है। अर्थात प्रकार्यवाद यह जानने की चेष्टा करता है कि मानसिक प्रक्रियाओं के घटने का कारण क्या है और ये कैसे घटित होते हैं। इन्होंने बायोलॉजी को अपना मॉडल विज्ञान माना था। इस तरह संरचनावाद और प्र-, प्रकार्यवाद दोनों के मॉडल साइंस जो थे, इनका जो आदर्श विज्ञान था वो अलग-अलग था। संरचनावाद के लिए केमिस्ट्री मॉडल साइंस था क्योंकि ये अणुवाद में विश्वास करता था, और प्रकार्यवाद के लिए बायोलॉजी मॉडल साइंस था क्योंकि ये मन और शरीर को आपस में संबंधित मानते थे।
इन सारी विभिन्नताओं के बावजूद यह कहा जा सकता है कि मनोविज्ञान के विकास में इन दोनों संप्रदायों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसका प्रमाण ये तथ्य है कि अनेक आलोचनाओं के बावजूद इतने साल बाद आज भी हम संरचनावादियों के अंतर्निरीक्षण का पूर्णतः बहिष्कार नहीं कर पाए हैं। और यह कहना एकदम गलत नहीं होगा कि यह अंतर्निरीक्षण व्यक्ति के अंतर्मन को पढ़ने की अकेली सक्षम विधि के रूप में हमारे समक्ष आज भी है और हम इसका बखूबी उपयोग करते हैं। दूसरी ओर प्रकार्यवाद ने जिस अनुप्रयुक्त मनोविज्ञान के जन्म की पृष्ठभूमि तैयार की, इसका भी मनोविज्ञान ऋणी है, क्योंकि आज हम जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में मनोविज्ञान का उपयोग कर व्यक्ति के जीवन गुणवत्ता को बढ़ाने की चेष्टा कर रहे हैं, जिसका बीज प्रकार्यवाद ने ही बोया था। इस तरह कहा जा सकता है कि मनोविज्ञान के विकास में दोनों संप्रदायों की अपनी भूमिकाएँ एवं अपना योगदान था। तो विद्यार्थियों, हमने CC5 के यूनिट वन को आज कंप्लीट किया, जिसमें हमने पढ़ा संरचनावाद, इसकी विशेषताएँ और इसकी आलोचनाओं के बारे में, फिर पढ़ा या जाना प्रकार्यवाद और फिर जाना प्रकार्यवाद और संरचनावाद का एक तुलनात्मक अध्ययन। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।